हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका target with AJAY SIR class में। आज है 16 मई 2020, लेके आए हैं करंट अफेयर के क्वेश्चंस। सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण होंगे। आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो क्लास तक हमेशा बने रहें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन होगा, विश्व परिवार दिवस कब मनाया जाता है? विश्व परिवार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन होगा तेरह मई, बी होगा चौदह मई, सी होगा पंद्रह मई, डी होगा सोलह मई। फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पंद्रह मई। तो वही जानते हैं विश्व परिवार दिवस के बारे में। संयुक्त राष्ट्र आम सभा ने उन्नीस सौ तिरानवे में इस दिन को मनाने की घोषणा की थी। यह दिन संयुक्त परिवार की अहमता को बताता है और लोगों को संयुक्त परिवार में रहने के लिए प्रेरित करता है। और पहली बार यह दिन उन्नीस सौ चौरानवे में मनाया गया था। कोरोना संकट के समय परिवार की अहमियत और भी बढ़ जाती है। और इसका थीम, थीम भी आपको याद रखना होगा। और इसका थीम है परिवार में विकास, कोपेनहेगन और बीजिंग प्लस ट्वेंटी फाइव। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन होगा, किस संस्थान ने इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए स्पिरुलिना ग्राउंडनट चिक्की विकसित की है? किस संस्थान ने इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए स्पिरुलिना ग्राउंडनट चिक्की विकसित की है? ऑप्शन होगा आईसीएमआर, ऑप्शन बी होगा डीआरडीओ, ऑप्शन सी होगा टीआईएफआर, ऑप्शन डी होगा सीएफटीआरआई। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा option D C F T R I. और इसका फुल फॉर्म होगा C F T R I का फुल फॉर्म होगा central food technology research institute. और यह संस्थान मैसूर शहर में स्थित है। यह एक, तो आइए जानते हैं स्पिरुलिना ग्राउंडनट चिक्की के बारे में। यह एक स्नैक है जो अच्छे सूक्ष्म पोषक तत्व हैं। चिक्की को तैयार करने के लिए स्पिरुलिना के साथ साथ मूंगफली का भी प्रयोग किया गया है, जो विटामिन ए और बी के कैरोटीन जैसे सूक्ष्म पोषक तत्वों से भरपूर है। और यह कोविड नाइन्टीन के महामारी के समय लोगों को सूक्ष्म पोषक तत्व प्रदान कर सकती है और उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकती है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तीसरा क्वेश्चन होगा, किस राज्य ने युवाओं के लिए रोजगार अवसर पैदा करने के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया है? किस राज्य सरकार ने युवाओं के लिए रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया है? ऑप्शन होगा केरल, बी होगा महाराष्ट्र, सी होगा उत्तराखंड और डी होगा उत्तर प्रदेश। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तराखंड। तो आइए जानते हैं होप पोर्टल के बारे में। यह पोर्टल युवाओं को नौकरी की तलाश करने और कौशल विकास में मदद करेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन होगा, हरियाणा और जम्मू कश्मीर ने किस वर्ष तक सभी ग्रामीण परिवारों को नल कनेक्शन प्रदान करने की योजना बनाई है? हरियाणा और जम्मू कश्मीर ने किस वर्ष तक सभी ग्रामीण परिवारों को नल कनेक्शन प्रदान करने की योजना बनाई है? ऑप्शन होगा 2021, ऑप्शन बी होगा 2022, ऑप्शन सी होगा 2023, ऑप्शन डी होगा 2024। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2022 तक हरियाणा और जम्मू कश्मीर ने नल कनेक्शन प्रदान करने की घोषणा की है और यह भारत सरकार के जल जीवन मिशन के तहत किया जाएगा, जिसका उद्देश्य दो हज़ार दो हज़ार चौबीस तक हर घर में पीने योग्य पानी पहुंचाना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पांचवा क्वेश्चन होगा, हाल ही में डब्ल्यू ई एफ द्वारा जारी report global energy transition index में भारत कौन से स्थान पे है? हाल ही में डब्ल्यू ई एफ द्वारा जारी global global energy transition index में भारत कौन से स्थान पर है? ऑप्शन होगा अड़तीसवें, बी होगा चौहत्तरवें, सी होगा छप्पनवें, डी होगा सड़सठवें। तो राइट आंसर करिए इसका दोस्तों, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौहत्तरवें। तो आइए जान जान लेते हैं तीन टॉप देश, टॉप तीन देशों के बारे में। और पहले स्थान पे है स्वीडन, और दूसरे स्थान पे है स्विट्जरलैंड, और तीसरे स्थान पे है फिनलैंड, और भारत का चौहत्तरवां स्थान है। चलते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पे आया है दोस्तों डब्ल्यू ई एफ। तो जान लेते हैं डब्ल्यू ई एफ के बारे में। डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म होगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, और इसे हिंदी में विश्व आर्थिक मंच कहते हैं। इसका स्थापना हुआ था जनवरी जनवरी 1971 में, और इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। और इसके प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष हैं क्लाउस स्काव स्काव। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
और इसका सिक्स नंबर क्वेश्चन, आज का सिक्स नंबर क्वेश्चन होगा, हाल ही में किस देश ने सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने के लिए आई फील यू ब्रेसलेट विकसित किया है? हाल ही में किस देश ने सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने के लिए आई फील यू ब्रेसलेट विकसित किया है? ऑप्शन ए होगा इटली, बी होगा ईरान, सी होगा युगांडा, डी होगा फ्रांस। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन ए इटली ने किया है। तो वही जानते हैं आई फील यू ब्रेसलेट के बारे में। इस ब्रेसलेट को कोरोना वायरस महामारी के कारण लगे लॉकडाउन के दौरान लोगों को सुरक्षा के उपायों के रूप में विकसित किया गया है और यह सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों नियमों का पालन करने में मदद करेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का सातवां क्वेश्चन होगा, हाल ही में एनडीबी ने भारत को कितने मिलियन डॉलर के आपातकालीन सहायता ऋण को मंजूरी दी है? हाल ही में एनडीबी ने भारत को कितने मिलियन डॉलर के आपातकालीन सहायता को मंजूरी दी है? ऑप्शन ए होगा एक बिलियन डॉलर, बी होगा तीन बिलियन डॉलर, सी होगा चार बिलियन डॉलर, डी होगा दो बिलियन डॉलर। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एक बिलियन डॉलर। तो आइए जानते हैं आपातकालीन सहायता ऋण के बारे में। इस आपातकालीन सहायता कार्यक्रम ऋण का उद्देश्य कोविड नाइन्टीन को फैलने से रोकने के साथ साथ महामारी से होने वाले मानवीय, सामाजिक और आर्थिक नुकसान को कम करना है। तो दोस्तों यहाँ पे बात हुआ है एडीबी के बारे में, तो आइए जान लेते हैं एडीबी के बारे में। एडीबी का फुल फॉर्म होगा न्यू डेवलपमेंट बैंक, और, और इसका स्थापना हुआ था पंद्रह जुलाई पंद्रह जुलाई 2014 को, और इसका मुख्यालय चीन के शंघाई में है और इसके प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष हैं के भी कामत। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आठवां क्वेश्चन होगा, हाल ही में किस भारतीय मुक्केबाज को नाडा के अनुशासन पैनल से पैनल में फिर से शामिल किया गया है? हाल ही में किस भारतीय मुक्केबाज को नाडा के अनुशासन पैनल में फिर से शामिल किया गया है? ऑप्शन होगा अनिल कुमार, ऑप्शन बी होगा अखिल द्विवेदी, ऑप्शन सी होगा शुभम सिंह, ऑप्शन डी होगा सुधीर बैजल। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अनिल कुमार। तो यहाँ पे दोस्तों बात हुआ है नाडा का, तो आइए जानते हैं नाडा के बारे में। नाडा का फुल फॉर्म होगा नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, और इसे हिंदी में राष्ट्रीय डोपिंग विरोध संस्था कहते हैं। और इसका स्थापना हुआ था 24 नवंबर 2005 को, और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में, और इसके प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष हैं नवीन अग्रवाल। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का नाइन्थ नंबर क्वेश्चन होगा, हाल ही में किसने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई के नए महानिदेशक डीजी के रूप में नियुक्त किया गया है? हाल ही में किसे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई के नए महानिदेशक डीजी के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन होगा बी विद्यापति, बी होगा हरजीत सिंह, सी होगा कुमार राजेश चंद्र, डी होगा अरुण कुमार। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बी विद्यापति। तो दोस्तों यहाँ पे बात हुआ है एएसआई के बारे में, तो आइए जानते हैं एएसआई के बारे में। इसका फुल फॉर्म होगा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, और इसका इसको हिंदी में कहेंगे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण। और इसका स्थापना हुआ था 1861 में, और इसके संस्थापक हैं अलेक्जेंडर कनिंघम, और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का दसवां क्वेश्चन होगा, हाल ही में किसे ए I F F द्वारा इस वर्ष के अर्जुन पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? हाल ही में किसे ए I F F द्वारा इस वर्ष के अर्जुन पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? ऑप्शन ए होगा संध्या झिंगन, बी होगा एन बाला देवी, सी होगा उपर्युक्त दोनों, ऑप्शन डी होगा उमाकांत उमाकांत जोशी। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी संध्या झिंगन और एन बाला देवी को दिया गया है, और ये भारतीय फुटबॉलर हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ग्यारह नंबर क्वेश्चन होगा, ग्रेमी पुरस्कार विजेता बेट्टी राइट का मई 2020 में निधन हो गया है, वे किस देश से थी? हाल ही में ग्रेमी पुरस्कार विजेता बेटी राइट का मई 2020 में निधन हो गया है। वे किस देश से थे? ऑप्शन ऑप्शन ए होगा कनाडा, बी होगा ब्राज़ील, सी होगा जर्मनी और डी होगा अमेरिका। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका की थी। तो आइए जानते हैं बेटी राइट के बारे में। उन्होंने वेयर इज़ द लव नामक गीत के लिए ग्रेमी पुरस्कार जीता था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बारह नंबर क्वेश्चन होगा, बच्चों को ऑनलाइन शिक्षा प्रदान करने के लिए किस संगठन ने झारखंड के साथ भागीदारी की है? बच्चों को ऑनलाइन शिक्षा प्रदान करने के लिए किस संगठन ने झारखंड के साथ भागीदारी की है? ऑप्शन ए होगा सोनी, बी होगा दूरदर्शन, सी होगा निक जूनियर, डी होगा डिस्कवरी। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी दूरदर्शन। झारखंड राज्य सरकार ने छात्रों को घर पर ऑनलाइन कक्षाएँ प्रदान करने के लिए दूरदर्शन के साथ भागीदारी की है। दैनिक शिक्षा सामग्री झारखंड शिक्षा परियोजना परियोजना परिषद द्वारा डिजाइन की गई है और इसे डीडी दूरदर्शन झारखंड में विशेष प्रसारण के माध्यम से सप्ताह के तीन दिन सुबह दस बजे से दोपहर बारह बजे और दोपहर एक बजे से दो बजे तक प्रसारित किया जाएगा और कक्षाएँ ग्यारह मई से दस जून तक आयोजित की जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तेरह नंबर क्वेश्चन होगा, तमिलनाडु के किस उत्पाद को जीआई टैग से सम्मानित किया गया है? तमिलनाडु के किस उत्पाद को जीआई टैग से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए होगा कुथमपुल्ली साड़ी, बी होगा तंजावुर नेती वर्क्स, सी होगा अराकू घाटी अरेबिका और डी होगा सिरसी सुपारी। तो फटाफट कीजिए इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तंजावुर नेकी वर्क्स। तो आइए जानते हैं तंजावुर नेकी वर्क्स के बारे में। तंजावुर पिथ वर्क्स को नेती से तैयार किया गया है, जो एक दलदली पौधा है जिसे एसिनोमेन स्पेरा नाम से भी जाना जाता है और इसे मध्य तमिलनाडु के प्रमुख हस्तकारक प्रतीकों में से एक रूप में जाना जाता है। और कल हम आपने आपको बताया था कि झारखंड के सोराई खोर पेंटिंग को और तेलंगाना के तेलिया रुमाल को भी जीआई टैग हाल ही में 12 मई को दिया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
जो कि कल के लिए क्वेश्चन था, आपको इसको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करना था और काफ़ी लोगों ने इसका आंसर किया है और काफ़ी लोगों का सही भी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय नौसेना। तो ये जानते हैं भारतीय नौसेना के बारे में। और भारतीय नौसेना का मुख्यालय है नई दिल्ली में और नौसेवन, नौसेना दिवस चार दिसंबर को, चार दिसंबर को मनाया जाता है। नौसेना के अध्यक्ष हैं एडमिरल करमबीर सिंह। तो आइए जानते हैं और अन्य सेना प्रमुख के नाम। उप सेना प्रमुख हैं एस के सैनी, थल सेना अध्यक्ष हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवाड़े और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं यानी कि सीडीएस बिपिन रावत हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि कल के लिए क्वेश्चन होगा। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। हाल ही में स्नेहर पड़ोस योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? हाल ही में स्नेहर पड़ोस योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? ऑप्शन ए होगा आंध्र प्रदेश, बी होगा पश्चिम बंगाल, सी होगा मणिपुर, डी होगा मेघालय। तो इसका राइट आंसर आपको करना है कमेंट बॉक्स में। आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो कल हम आपको इसका आंसर बताएंगे और लेके आएंगे चौदह प्रश्नों का संग्रह। आशा करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको जितना भी वीडियो हमारे चैनल पे आए अपलोड हो उसका आपको नोटिफिकेशन मिले। Thank you for watching.